Hey guys, welcome to MM academy. मैं हूं Shashank Lakhera और आज के समय आपने बहुत सारे आर्टिकल्स पढ़ लिए होंगे कि CBI ने गेल के मार्केटिंग डायरेक्टर को धर लिया है। जी हाँ, हाल ही में इस पे आर्टिकल पब्लिश हुआ है कि एक बहुत ही बड़ा स्कैम देखा गया है गेल में। हालांकि मुझे लगता नहीं था कि गेल के जो डायरेक्टर हैं, मतलब मार्केटिंग डायरेक्टर है, वो इस तरीके का काम यहाँ पे करेंगे और ज़्यादा बड़ी ब्राइब इन्होंने ली नहीं है, 40-50 लाख रुपए इन्होंने लिए हैं, लेकिन अमाउंट चाहे 50 लाख का हो या 50 रुपए का हो, ब्राइब तो ब्राइब ही होती है। तो रिसेंटली CBI ने धर लिया है गेल के डायरेक्टर को और इसके साथ साथ 5 और लोगों को भी जो है यहाँ पे अरेस्ट कर लिया है। CBI ने प्रॉपर प्लानिंग से प्रॉपर एक ट्रैप बिछाया, उसके बाद गेल के जो मार्केटिंग डायरेक्टर हैं उनको अरेस्ट किया। उनको जब भी हम गेल के बारे में बात करते हैं, GAIL is in Maharatna company. Bharat में कुछ ही कंपनीज ऐसी हैं जिनको महारत्न का स्टेटस दिया गया है। कुछ कंपनीज नवरत्न भी हैं, कुछ कंपनी जो है मिनी रत्न की कैटेगरीज में भी आती हैं। तो कई सारे जो स्टेटस हैं वो भारत सरकार देती है। भारत सरकार के अंडर में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपनी है गेल, जो कि एक बहुत अच्छा रेवेन्यू जनरेट करके देती है भारत सरकार को। बहुत सारी कंपनीज ऐसी हैं जो आपको टॉप पे देखने को मिलेंगी, जो भारत सरकार को एक अच्छा मोटा पैसा जो है जनरेट करके देती हैं। उन कंपनियों की लिस्ट में आपको गेल भी देखने को मिलेगी। और गेल के बारे में हम जब भी बात करते हैं तो आपको पता ही है, gas authority of India limited, ये बेसिकली एक government owned natural gas corporation है जो कि नेचुरल गैस को प्रोसेस करती है। इसके बाद पूरे भारत में इसको डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। इसका हेडक्वार्टर आपको न्यू दिल्ली में देखने को मिलेगा और ये मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम और नेचुरल गैस के अंडर में वर्क करती है। और अगर आप गेल का नेटवर्क देखोगे तो एक बहुत ही बड़ा नेटवर्क आपको देखने को मिलेगा। नेचुरल गैस कंपनी में 13,722 किलोमीटर की पाइपलाइन का नेटवर्क आपको देखने को मिलेगा और इस 13,722 किलोमीटर में से 6,000 किलोमीटर की जो पाइपलाइन प्रोजेक्ट्स है वो खुद गेल ने डेवलप करी हुई है। और अगर आप इंडिया की टॉप कंपनीज देखोगे जो भारत सरकार को एक बहुत ही बड़ा प्रॉफिट जनरेट करके देती हैं, और 2020-21 में अगर आप top profit making central PSUs देखोगे तो उसमें आपको गेल का नाम भी देखने को मिलेगा। सबसे ऊपर नाम आता है इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन का, 21,836 करोड़ रुपए नेट प्रॉफिट जनरेट करके दिया है भारत सरकार को। ONGC 13,445 crore, NTPC limited 14,969 crore, coal India limited 16,700 crore और यहाँ पे आपको गेल देखने को मिलेगा, gas authority of India limited 6,142 crore. तो भारत की जो टॉप कंपनीज हैं उनमें आपको गेल का नाम भी देखने को मिलेगा। और आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स होंगे जो गेल के एग्जाम्स देते होंगे, गेल के एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे। और अब इसी कंपनी में हमको एक bribery का केस देखने को मिल रहा है और इस पे आपको आर्टिकल भी देखने को मिलेगा। यह आर्टिकल हिंदुस्तान टाइम्स का है, CBI arrest GAIL marketing director in bribery case. तो सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन में जो मार्केटिंग डायरेक्टर हैं गेल के, उनको धर लिया है bribery case में। तो एक्चुअली में क्या है पूरा इशू, इसके अलावा गेल किस तरीके से काम करता है, गेल किस तरीके से अपने प्रोडक्ट जो है प्राइवेट कंपनीज को सप्लाई करता है, तो वो सब आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। और इस पूरे स्कैम के बारे में भी मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से इस पूरे स्कैम को कंडक्ट किया गया और किस तरीके से CBI ने एक प्रॉपर प्लानिंग करके गेल के मार्केटिंग डायरेक्टर को अरेस्ट किया है। तो काफी कुछ आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। उसके पहले अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप हमारे स्मार्ट कोर्सेज शुरू कर सकते हो। आपको सिंपली करना क्या होगा, ऐप को डाउनलोड करना है, फिर आपको यहाँ पे साइन अप करना है। आप दो वीडियोस लेक्चर देख सकते हो जो डेमो लेक्चर होंगे, फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेस करना है, कोर्सेज को एंजॉय करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन में आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप यहाँ पे पीडीएफ भी जो है डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा the M M academy dot in ये हमारी वेबसाइट है, आप वेबसाइट पे भी जो है लॉगिन कर सकते हो। Now first of all एक चीज समझ लो कि महारत्न, मिनी रत्न, नवरत्न का स्टेटस कब दिया जाता है। बेसिकली नवरत्न एक नमकीन भी आता है, आप लोगों ने उसके बारे में सुना भी होगा, खैर उसकी बात हम बाद में करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम बात करते हैं कि किस तरीके से भारत की जो पीएसयूज है, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है, उनको इतना बड़ा स्टेटस कैसे दिया जाता है। देखो बेसिकली जो कंपनीज होती हैं कंटिन्यूसली प्रॉफिट जनरेट करती हैं, पिछले तीन सालों से जो कंटिन्यूसली भारत सरकार को प्रॉफिट जनरेट करके दे रही हैं और जिनकी पॉजिटिव नेटवर्थ है, तो उनको मिनी रत्न कैटेगरी टू में रखा जाता है। उसके बाद जो कंटिन्यूसली यहाँ पे पिछले तीन सालों से प्रॉफिट को जनरेट कर रही हैं और इनका प्रॉफिट तीस करोड़ से ज्यादा है, तब इनको मिनी रत्न कैटेगरी वन में रखा जाता है। इसके बाद आता है नवरत्न। नवरत्न में आपको हंड्रेड बेसिस पॉइंट देखने को मिलेंगे, उनमें से करीब सिक्सटी स्कोर करना होते हैं कंपनीज को। इसके अलावा इसमें छह पैरामीटर देखने को मिलते हैं, net profit, net worth, total man power cost, total cost of production, cost of service, PBDIT profit before depreciation, interest and taxes, capital employed. और कंपनी को सौ में से साठ नंबर चाहिए होते हैं नवरत्न का स्टेटस पाने के लिए। लेकिन अगर हम बात करें महारत्न की तो, तो अगर कोई भी कंपनी जिसका एनुअल नेट प्रॉफिट जो है पच्चीस सौ करोड़ से ज्यादा है कंटिन्यूसली तीन साल से, तो उसको महारत्न की कैटेगरी में रख दिया जाता है। इसके अलावा एवरेज जो एनुअल नेटवर्थ है वो दस हजार करोड़ से ऊपर होनी चाहिए तीन ईयर्स तक। इसके अलावा जो एवरेज एनुअल टर्नओवर है वो करीब बीस हजार करोड़ का होना चाहिए तीन ईयर तक। अब पहले अगर आप देखोगे तो पहले ये अमाउंट बीस हजार करोड़ नहीं था, पहले ये अमाउंट था पच्चीस हजार करोड़ रुपए। उसके बाद भारत सरकार ने इसको जो है कम कर दिया तो बीस हजार करोड़ जो है कर दिया। तो अगर आपका कंटिन्यूसली टर्नओवर जो है तीन साल तक बीस हजार करोड़ तक का है तो आपको महारत्न का स्टेटस जो है मिल जाएगा। तो आप सिंपली ये समझो कि ये जितनी भी कंपनियां हमने देखी हैं उनका जो हर साल का प्रॉफिट है वो आपको एक बहुत ही बड़ा अमाउंट देखने को मिलेगा, इसलिए इन सबको maharatna company की कैटेगरी में रखा गया है। अब ये बात तो हो गई स्टेटस की। ना अब यहाँ पे ये समझ लो कि गेल बिजनेस कैसे करता है। देखो बेसिकली गेल जो है ना पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स यहाँ पे सप्लाई करता है प्राइवेट कंपनीज को। प्राइवेट कंपनीज को इसके बाद जो गवर्नमेंट की कंपनीज भी हैं जिनमें पेट्रोकेमिकल्स का यूज होता है, तो उन सब जगहों पे गेल जो है अपने प्रोडक्ट को सप्लाई करता है। इसके अलावा मार्केट में जो कंपनियां हैं उनको भी सप्लाई करता है। बहुत सारी कंपनीज ऐसी है जो पेट्रोकेमिकल से अपने जो प्रोडक्ट है उनको यहाँ पे बनाती हैं, तो उनको पेट्रोकेमिकल की जरूरत पड़ती है तो गेल जो है उनको सप्लाई करता है। तो इस तरीके का बिजनेस जो है गेल यहाँ पे करता है। और, और 2020 में गेल ने अपने मार्केटिंग डायरेक्टर को अपॉइंट किया था रंगनाथन को। रंगनाथन 2020 से ही मार्केटिंग डायरेक्टर रहे हैं गेल के। अब एक्चुअली में स्कैम किस तरीके से हुआ है वो मैं आपको बता देता हूँ। देखो हुआ क्या कि रंगनाथन है मार्केटिंग डायरेक्टर और बहुत सारी जो प्राइवेट कंपनीज हैं वो गेल से लेती हैं पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स। तो बहुत सारी प्राइवेट कंपनीज जो हैं वो चाहती हैं कि हमको कम पैसे में जो है यहाँ पे सामान मिल जाए, तो इन्होंने कहा कि हाँ ठीक है चलो मैं दिलवा देता हूँ। गेल कंपनी जो है यहाँ पे मान गई है और इन्होंने उसी के नाम पे बहुत सारे यहाँ पे पैसे ले लिए। तो करीब 50 लाख रुपए जो है इन्होंने यहाँ पे लिए हैं। इसके बाद पहले तो एक्चुअली में ये अमाउंट 40 लाख था, लेकिन जब CBI को यहाँ पे पता चल गया तो CBI ने एक प्रॉपर प्लानिंग करी और 10 लाख रुपए और भिजवाए। तो यहाँ पे ये चीज पता चल गई कि हाँ रंगनाथन जो है यहाँ पे रिश्वत लेते हैं और फिर उसके बाद CBI ने इनको धर लिया। और स्क्रीन पे जो आप इमेज देख रहे हो वही है रंगनाथन, इन्हीं को जो है CBI ने धर लिया है। और इनके घर पे जब CBI ने रेड मारी तो एक बहुत ही बड़ा अमाउंट जो है हाथ लगा है। सेंट्रल एजेंसी ने करीब 8 लोकेशन पे छापा मारा, करीब 1.29 करोड़ रुपए कैश मिले। इसके अलावा 1.25 करोड़ की गोल्ड की ज्वेलरी मिली है अभी तक। इसके बाद कंटिन्यूसली अगर आप देखोगे तो सर्च जो है अभी चल रही है, मतलब CBI सर्च यहाँ पे कर रही है और भी जो प्लेसेस हैं उन जगहों पे सर्चिंग चल रही है। और एट लास्ट अब मैं आपसे यहाँ पे जानना चाहूंगा, जो भी स्टोरी थी वो मैंने आपके सामने रख दी, किस तरीके से जो है गेल काम करता है, इसके अलावा किस तरीके से इस पूरे स्कैम को कंडक्ट किया गया है। अपने ओपिनियन कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना। इसी के साथ ये था इस वीडियो का सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।